सुप्रिम कोट ने ये तै किया कि F.I.R. ना हो और इंवेस्टिगेशन ना हो और अम्बेंस में डाल दिया जाए लेकिन देखिए F.I.R. ना होने का मतलब यह नहीं है कि F.I.R. नहीं होगी अगर किदारनाथ का जज्मेंट माँ लिया जाता तो कुछ भी नहीं हो बात ओर यह कहर रहे हैं कि अगर किसी ने नारे लगा दिये या अगर किसी ने कुछ स्पीश भाशन दे दिया तो सिर्फ भाषन की बिना पर FIR ना हो, कुछ लिख दिया सर्फ लिखने के बिना पर ना हो, जब तक उसके नतीजे में कुछ और ना हुआ हो, कोई वाइलेंस हुई हो उसके नतीजे, बेसिकली खानून में इतनी इसमें वह बात नहीं रही, क्योंकि राज्टरों साबित करना बड़ा मुश्किल नमस्कार साथियो, नियूस क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं, सुप्रीम कोट ने इंडियन पेनल कोट की धारा 124 से, यानि सडीशन, यानि राजद्रों की संब्यधानिक्ता पर सुनवाई करते हुए, अपने आदेश में कहा, कि we hope and expect, यानि कि हम उमीद करते हैं, और 124-1 के तहर ना तो FIR दर्ज करेंगी, ना इन्वेस्टिगेशन करेंगी, और ना ही कोई प्रतारना करेंगी, इसके बाद ये कहा गया कि बहुत एतिहासिक फैसला है, तो दूसरी तरफ यह भी बात आ रही है, कि इसको बड़े साउधानी से पढ़ा जाना चाहिए, पाई पिछले साल भी हुई थी, 5 मई को और 11 मई को, सॉलिष्टर जनरल की रहा है, एटॉर्नी जनरल की रहा है, सुप्रीम कोट की रहा है, सरकार की रहा है, और इस आदेश को ले करके थोड़ा लेक लिखे जारा है, उलजहन भरे हैं, थोड़ा साउधानी से पढ़िए, इसको थोड़ा हमारे दर्सकों को आप बता दीजें, देखे अजय, राच द्रोह का कानून, जाहिर है कि अंग्रेज लाए था, और अंग्रेजों ने भी ये जो इंडियन पीनल कोट है, इसकी जो 1860 में लागू हुई, उसमें ये नहीं था, जब देवबन से फत्वा आया कि अंग्रेजों के खिलाफ भारत के मुसल्मान अब जिहाद करें, इससे ये भी समझने की जरूरत है कि जिहाद जो है, वो एक जल्म के खिलाफ लड़ाई, वो कोई किसी धर्म के खिलाफ लड़ाई नहीं है, और अगर आप पर जल्म नहीं हो रहा तो आपको जिहाद करने कधिकार नहीं है यह है कि जिहाद सबसे बड़ा अपने विरुध होता है यह हमारी भारत की संसकर्टियर रही है कि सबसे बड़ा कंट्रोल जो एवेशा अंद। उल्मा ने कह दिया कि मुसल्मान जो हैं वह अंईर्यलों के खिलाप अब जब हतियार उठाएंगे और वद्देश के राश्टिया अंदूलन में हिस्सा लेंगे तो वो एक मजभी काम भी कर रहे होंगे क्योंकि अंग्रेजों का भारत पर कोई अधिकार नहीं है कि वो भारतियों को अपने आधीन रखें तो ये वहावी मूव्मेंट और ये जो कॉल अफ जिहाद थी उसके रिस्पॉंस में ये संशोधन करकर इंडियन पीनल कोड में लाया गया अच्छा अब आप ये देखिए कि इसमें जो कानून में खास बात है वो ये कि आपने कुछ बोल दिया उसको भी राज़्दरों मान लिया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि आप सरकार के विरुब कोई ऐसी गलत बात इल फीलिंग का जिक्र ना करें यानि सरकार जो है वो एक राइट टू एफेक्शन तो सरकार की ये मतलब पहले बाद्शाह ने ये ड्यूटी लगाई आप ये सोचिए कि मेरे खाल से 1704 का जज्जमेंट है एक रेक्स वर्स तुचिट चीफ जस्टिस होल्ड का जिसमें उन्हों ने ये कहा कि लोगों को इस बात के लिए जम्मदार ठहराया जाएगा अगर वो बाद्शाह के खिलाफ या सरकार के खिलाफ कोई गलत राइए रखते हैं और ये जरूरी है क्यूंकि अगर लोगों की सरकार के बारे में अच्छी राइए नहीं हुई तो कोई सरकार चल नहीं सकते बात हो रहे हैं अभी जन्तंत्र नहीं आया अभी अभी व्यक्ति का अधिकार नहीं आया अब देखिए कि इंग्लेंड ने इसे समाप्त कर दिया उस्टेलिया ने इसे समाप्त कर दिया जहां जहां अभी व्यक्ति का अधिकार आता जा रहा है तो सरकारों के विरुद बोलने पर राश्द्रोग का कोई मामला अब नहीं बनता सरकार से घल्पी यह हो गई कि दोहजार इकिस में जुलाई में जब यह हेरिंग हुई और उनसे कहा गया कि आपको जो कुछ इस पर कहना है आप कह दें एक अपना हलफ नामा दे दे वह हलफ नामा सरकार ने एक साल पर कॉलम है वेनु गुपाल बड़ी इज्जत है उनकी जजस और बार में उन्होंने खुद यह कह दिया खड़े होकर कि इस कानून का बड़ा गलत इस्तेमाल हुआ तो सॉलिसिटर जर्णल पर यह जिम्मेदारी आई कि अब इस कानून का डिफेंस करें क्योंकि एटॉर्णी जर्न करेंगे आप इसमें ना सुनें अभी फिलहार आम तोर से अजह जब सरकार ही कहती है कि हम किसी चीज़ को रीकंसीडर कर रहे हैं तो वो जो लक्षबन रेखा की बात लॉर्णी ने कही है उसमें कहीं ना कहीं कुछ सचाई है कि फिर अदालतें उसमें बोलती नहीं खास तो और से उस लौ के बारे में जो सौ साल से ज़्यादा पुराना कानून है उस लौ के बारे में जिसको सुप्रिम कोट की खुद एक पांच जंच बेंच ने के दारनाथ के केस में 1962 में समयधानिक पाया था यह एतिहासिक है कि सरकार के यह कहने के बावजूर कि हम इसको रीकं लेकिन देखिए ऐफ आईयार नहोने का मतलब यह नहीं है कि अफ आईयार नहीं होगी उन्होंने एक होड एक्सिप्रेस किया है और इस तरहा के फूर कुलिस मानते नहीं हैं अगर यह होड माना जाता तो आप सोचिए 62 का तो जज्ज्मेंट है होड नहीं है जश्मेंट है जिसमें ये कहा गया कि जब तक किसी के बोलने के नतीजे में वाइलेंस ना हो, पब्लिक आउडर को खत्रा ना हो, तब तक राज़द्रों का मामला नहीं मान लेकिन इस पाथ जज़ेस की बेंच के इस सैसले को हमारी पुलिस में नहीं माना, तब तो ये मामला यहां तक अचा, अगर किदारनात का जज्जमेंट मान लिया जाता, तो कुछ भी नहीं होता, मेरी स्टिक सेंस यह कहता था, कि सरकार जो है, वो यह कहेंगी, कि जो किदारनात ने कह दिया, अब हम उसको इंडियन पिनल कोड में लिख देंगे 124 के में, और यह मामला रफा रफा हो जाएगा, लेकिन कोड कुछ मुझे ऐसा लगा कि शायद डिटर्मेंट थी, अगर बहस होती तो इसे असर मेधानी की डिक्लियर कर दे, तो सरकार ने एक तरीके का मास्टर स्टोप खेला था, लेकिन वो चीफ जस्टिस अफ इंडिया ने एकसेप नहीं किया इस स्टेज प कर दी, इसलिए हम इस कानूं को अबेंस में रख रहे हैं, लेकिन ये कि एफ आई आर नहोने पे सिर्फ शब होप है, और मैं ये समझता हूं कि अदालतों के जब फैसले नहीं माने जाते, आप देखिए फुलिस रिफॉर्म के सलसले में तो प्रकाश सिंग में फैसला था, कितने और सुप्रिम कोट के ऐसे जज्जमेंट है जो लागू नहीं हो पाए, तो कोई बहुत बड़ा चेंज ग्राउन पर नहीं होने जा रहा, लेकिन ये कि सुप्रिम कोट ने लोगों के मौलिक अधिकार और सरकार के इंट्रेस्ट को बैलेंस करने में कहीं ना कहीं मौल अधिकारों को तरजी दी है इस पैसे तो क्या सर मतलब की आपकी बात से तो लग रहा है कि बहुत अस्पश्टा मतलब नहीं है आदेस में लेकिन फिर दिर के मामले में जरा आदेश कमजोर है, हाँ, फाइयार के मामले में कोई सक्त ये कोट कह देती कि अब कोई फाइयार ये नहीं कहा, उन्होंने ये कहा कि हम उम्मीद रखते हैं, कि अब फाइयार नहीं होगी, और देखे, सच बात ये भी है, मेरी देखिया आजये, बात हमेशा ये रही, कि मैंने एक लौ के विध्यारती की तरफ सही सही कानून को देशवासियों तक पहुचा रहा है, देख फाइयार होगी और होनी चाहेंगी, प्रश्नी ये है कि क्या सिर्फ बोलने पर फाइयार होगी, इस पहलो कर अगर राजद्रो का मामला है, तो इंडियन पीनल कोड में पूरा एक चैप्टर है, वेजिंग वार, भारत सरकार के विरुद, विद्रो, अगर आर्मी में, सारी शक्ति से मिलके देश की संप्रुबता पर कोई कटुरा घात कर रहें, तो आप पर मुखदमा चलेगा, और 124 एच चला भी जाए, तब भी देश में और बहुत से कानून हैं, जिन कानूनों के तहट आपके उपर मुखदमा चलेगा, तो सुप्रिम कोर्ट ने इस बा भाशन दे दिया, तो सिर्फ भाशन की बिना पर FIR ना हो, कुछ लिख दिया, सिर्फ लिखने के बिना पर ना हो, जब तक उसके नतीजे में कुछ और ना हुआ हो, कोई वाइलेंस हुई हो उसके नतीजे में। में बंद हैं, क्या वो अगर जमानत के लिए अरजी दें, तो वो छूट जाएंगे, ऐसा कुछ है? अगर किसी पर सिर्फ 124A का मामला पुलिस में लगाया है, और वो एप्लिकेशन देंगे, तो जमानत मिलने की पॉसिमिलिटी बढ़ गई है, लेकिन पुलिस कभी भी अजय एक सेक्शन के तहत आपको बुक नहीं करती, जैसा कभी नहीं होगा कि किसी के उपर सिर्फ 124A ल लगाती है, और वो आधा दर्जन जो और सेक्शन से हैं, वो मौझूद है, आप देखिया, आजम हां का केस है, 87 केस लगा दिये उनके उपर, इतनों में बेल हो गई, एक में नहीं हुई अभी तक जेल में, तो बहुत मेजर फर्क नहीं पढ़ने वाला, लेकिन यह के एक म देश हैं, और उस देश में लोगों को कुछ भी बोलने का अधिकार है, यह एक सुप्रेम कोर्ट ने मैसेज दिया, यह एक जो सेक्शन 121 है, 122 है, 123 जिसका आपने भी जिक्र किया, और 124 ए है, इसके बारे बहुत सारे लोग यह आया ही था मिस यूज के लिए, और जब ऐ ऐसी बात थी, और हमने अपनी इतिहास में भी देखा है कि बालंगा दर तिलक महात्मा गांधी पर यह लगा था, तो सम्विधान सभा में जब बहुत सुछ इसको हटा क्यों नहीं दिया गया, तो सम्विधान सभा में बहुत बहुत इस पे हुई, जो हमारी मौली अधिका पटेल, वो जब पहला ड्राफ्ट आया, 1947 में आपको मनूं मैं कि सम्विधान सभा ने अपना कारे शुरू कर दिया था, 9 दिसंबर 1946 से, तो 1947 में जब यह आया, तो उसमें सेडिशन आ गया लिखते, उस पे हंगामा हो गया, तो पटेल को कंसीट करना पड़ा, वो वहां से हटाया गया, फिर जब वो बहस हुई, तो उसमें कई मेंबर्स ने यह कहा, कि यह तो जो अंग्रेजों में कानून लाए, हमारे उपर उस कानून का दुरुक्यों किया, अगर हम एक तरफ अभिव्यक्ति का अधिकार दे रहे हैं, दूसरी तरफ उस अधिकार को कुछ लगाए जा सकते हैं, वो अनुछेद 19 के क्लॉस दो में, और उसमें बहुत से चीज़े हैं, content of court है, defamation है, obscenity है, public order उसमें आ गया, पहले सम्विधान के संशोदम से 1951 में, security of state है, उसमें, sovereignty and integrity के विरुद्देश के आपको कारे कारनी करेंगे, आप बोलेंगे नहीं जो आपके मैतरी संबंद हैं, विदेशों से और अपने प्रलोसियों से, उनके विरुद्द भी आप नहीं बोलेंगे, इस पे आपको अभी रिक्ति काधिकार नहीं है, सेट गोविंदास ने बड़ी अच्छी बात कहिए, जैंब आपको सुनाओं, उन्होंने का साथ मेरे पिता जी जो थे, उन्होंने 1857 की क्रांगती में अंग्रेजों का साथ दिया, और अंग्रेजों ने उस साथ को देने के नतीजे में उनको honor किया, और उनको एक gold का gift भी दिया, तो सेट गोविंदास जो के राष्टिया अंदोलन के हमारे नेता थे, उन्होंने ये लिखा के मेरे पिता जी ने बहुत बड़ा पाप किया, अंग्रेजों का साथ देखे, अब इन्होंने कुछ किया नहीं था, सिर्फ यह लिखा के पाप किया, इस पर इनको sedition से गया, और sedition से चार्ज करके इनको दो साल की सजा भी, और उन्होंने कहा कि सम्विधान सभा में बहुत से ऐसे मेंबर्स हैं, जिनको sedition से नुखसान पहुंच चुका है, इसलिए ये वर्ट sedition अनुछेद 1902 में नहीं है, जो पहले आ गया था, लेकिन सम्विधान आने के ब वोईलेंस ना हूँ, तब तक ये किदारवास से पहले की बात बता रहा हूँ, एविन एक अंग्रेज जच थे, चीफ जस्टिस मौरिस गोएर, जिनके नाम पर एक हॉस्टिल है, डेली युनिवर्स्टी में, उनका भी ये फैसला था, 1902 का, लेकिन जब उसकी अपील उनका दुरुपयोग सारी सरकारों ने किया है, आप देखिए कि नुकलियर प्लांट की कोई प्रोटेस्ट हो रही है, तो कॉंग्रेस सरकार ने उन लोगों पर राज़दरों लगाया, ट्रेड यूनियन लीडर्स पर राज़दरों लगाया, और ज्यादा तर ये मामलात म कन्विक्शन नहीं हुआ, जिससे ये साबित होता है कि ये इविडेंस आपके पास इतनी मसबूत नहीं थी, कि आप किसी को उसमें सजा दिला पाए, और इस खानून का दुरुपयोग हो रहा था, तो जो चीज़े अख़बारों में आर्टिकल्स आते रहे, जजजिस को य इसमें अब्यूज हो रहा है, इसलिए उन्होंने इस खानून पर एक, क्योंकि अब बहस नहीं हो सकती थी, तो अबेंस में करने का एक मिड़ वे उन्होंने ये किया कि खानून रहेगा भी और उसका असर भी नहीं होगा, ये थोड़ा एतिहासिक है, आम तोर से नहीं होना चाहिए, यूनियन लौ मिनिस्टर जो बात कह रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं कुछ सच्चाई है, लेकिन अदालत जो एक मेसेज जो उन्होंने दे दिया, कि अब जन्तंत है, और अब मौलिक अधिकारों का उलंगन नहीं हो सकता, देखें चिनंबरम ने जो स्टेक्मेंट उन्होंने कहा कि साथ, यूनियन लौ मिनिस्टर अकेले तहय नहीं कर सकते, कि लक्षमन रेखा क्या है, बात सही है वो भी, और कोई भी खानून जो मौलिक अधिकारों को विरुद है, वो अनुचे 13 के तहत असमयधानिक हो गया है, लेकिन फिर भी अदालते आम तोर से सरक के साथ जाती है, और जब सरकार खुद कह रही है कि हम इसमें कोई अमेंडमेंट लाने की कोशिश करेंगे, तो ऐसे किसल में अदालते वेट करती हैं सरकार का, लेकिन इस किसमें सुप्रेम कोट ने वेट नहीं किया, तर आर्टिकल 14 का जो डेटाविस बताता है कि 2010 के है देश-द्रो, तो अकसरा हमारे बातचीत में ये देश-द्रो सब्द का बहुत इस्तमाल होता है, तो थोड़ा सा हमारे दर्सकों को आप बता दीजिए कि इसको कैसे देखा जाए, ने देखे, मेन बात ये है कि राज-द्रो का अगर ये मामला भी आप देखें कि इसमें एक तरफ हो रहा है कि लाइफ इंपरिजन्मेंट की सजा होगी, एक तरफ हो रहा है कि तीन साल की सजा होगी, ये एक साइकलोजिकल वार जो होती है, परसप्शन की, उसमें इस्तमाल हो रहा है, बेसिकली कानून में इतनी इसमें वो बात नहीं रही, क्योंकि राज-द्रो साबित करना बड़ा मुश्किल का हम है अगर किसी ने सिर्फ बोल दिया अब दिखें बल्वन किंग सिंग के केस में सिनिमा आल के बाहर खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा दिये गए उसका कंविक्शन हो गया सुप्रिम कोर्ट में मैटर गया सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि लड़ाई में सबसे बड़ा हपियार जो है वह यह है कि यह जो बोल रहा था यह कह दो यह तो राश्ट का दुश्मन है कि उसके बाद सेंटिमेंट किसी का उस आद्वी के साथ नहीं रह सकता जाहरा कि कोई भी देश प्रेमी जो है वह अपने देश के विरुद अगर को कारे कर रहा है उसके साथ नहीं हो सकता कि हमारे प्रणा मंतरी कैते रहें कि सरकार की आलोचन सब्सक्राइब को से के बाद सक के बाद पाकिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगाए जा सकते मैंने क्यों लगाए जाएं पाकिस्तान ने कोई ऐसा काम नहीं किया जिस पे उनको जिन्दाबाद कहा जाए और भारत का तो एक आप सोचिए कि हमारे दिल में तो एक बर्ची चुपी लगी लिए है कि हमारे देश का विभाजन उसके जिन्दाबाद की पॉसिमिलिटी ही हम क्यों एक्स्पलोड कर रहे हैं मैं समझता हूं कि किसी को जरूरत नहीं कि कि किसी और बेश का जिन्दाबाद लगाए भारत माता की जय जो है वो इनाफ है मतब आप देखिए मतब योगी अधितिनाथ ने कहा था कि जो भी पाकिस्तान जिन्दाबाद लगाता है मतब क्रिकेट मैच जब हो रहा था तो देश विरोधी है और यहां पर सरकार को कहा जा रहा है कि आप ये देखें कि आफ आई यार वगारा ना दर्ज हो तो मतब एक पाकिस्तान जीता था और उसमें पूरा चैपक स्टेडियम ने खड़े होकर उनकी तालिया बजाई अच्छे गेम पर ताली बजाना एक चीज और किसी दूसरे देश का जिंदाबाद कहना दूसरी चीज है ताली बजाने को मैं एक सम्वेधान के टीचर की हैसियत से कह दूँगा ठीक है वही किसी ने कोई अच्छा शॉट मारा एक नैच्छरल इंस्टिंट में ताली निकल गे वा वाट अ शॉट या वाट बॉल लेकिन ये कि हम किसी और देश का सिंदाबात करें ये तो मुझे नहीं पसंद है लेकिन के वाट जो खुद मौलिक अधिकारों को पढ़ाता हूं बिलकु सही कह रहा हूं लेकिन ये कि राज़दो नहीं है ये ये वाट बिलकु बता रहे है कि कानून की वैसे भी नहीं करना चाहिए मैं समझता लेकिन ये कि पानूनी तोर पर वो राज़दो नहीं बिलकु शर आपसे बात करने की बहुत इक्छा है लंबी बात करने के लिए आपके पास समय कम है इसलिए मैं आपसे अंतिम सवाल पूछूंगा कि आप मतलब इस पूरे बहस में ये लगा कि मतलब सरकार ये कह रहे है क इस से देश-द्रोह साबित किया जा सकता अगर किसी को सरकार चाहे तो तो अब आपकी क्या मतलब ये लोग जानना चाहे हैं कि क्या यह एक धारा 124 ए जो बोलने इसारा करने लिखने पर ही राज-द्रोह लगा दिया जाता है ये खारिज हो जाने की संभावना दिखती है संभादाने को जाने की दीखे ऐसा है अजय कि अब सुप्रेम कोट की तो कई बेंचे इस पे जिस तरीके के इशारे कर चुकी है उससे यह लगता है कि इसकी संभादानिक्ता को बचाना मश्किल होगा सरकार के मेरा ख्याल ही है कि सरकार शायद लॉग कमिशन से इस पे कोई उपीनियन ले और उसके बाद मांसून सशन में कोई संशोधन करेगी 124 ए में और उस संशोधन में वो बात कहेगी जो किदारनाथ में सुप्रेम कोट कह चुकी है कि अगर आपके बोलने या लिखने के नतीजे में वॉयलेंस हुई है कोई और एक्षन हुआ है तो आपको पासद्रो का दोशी माना जाएगा वरना सरकार भी जो है वो इस कानून को अब भारत के समयधान के अनुच्छेद 19 से कंसिस्टेंट बनाने का प्रयत्न करेगी ऐसी मेरी आशा है और मैं यह बात नहीं मानता हूं अजय के एक यह स्टेंड लेना के सरकार जो करती है वो सब सही है सच कहीं मिडल में होता है तो सच यह है कि इस कानून का अब्यूज हर सरकार ने किया है इस कानून की समयधानिक्ता पर हमेशा प्रश्न चिन लगते रहें देश की आलादी से पहले भी और देश की आजादी के बाद भी यह भी बात एक सच है कि कोई भी देश अपने विरुद राजद्रो को बिना सजा के नहीं छोड़ सकता और उसे नहीं छोड़ना चाहिए और जो देश के विरुद विद्रो करे उसको सजा डेफिनिटली बहुत सख्त मिलने चाहिए तो कोई भी नेशन स्टेट होगी वो अपने विरुद जो एक राजद्रो होगा उसकी स सजा का प्रवधान करेगी यहां बिल्कुल छोटा सा प्रश्ण यह था कि क्या किसी के बोलने लिखने या नारे लगाने से राजद्रो होता है उसमें एक संशोधन की जरूरत है और मुझे लगता है कि सरकार वो संशोधन कर देगी और उस संशोधन को फिर जो होगा सुप्र संशोधन करने के लिए और मैं हिंदी दर्सकों की तरफ से निवेदन करूंगा कि और भी मुद्दे कभी आएं तो आप से लंबी बात चीत हो समय मिले तो एक बात और कि अगर आप सजग और समरिध धनागरिक बनना चाहते हैं तो सर का यूटूब चैनल फैजान मुस्तफा नाम से है उसे भी फॉलो कीजिए और बहुत-बहुत सुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए ये थी हमारी फैजान मुस्तफा के साथ बात चीत अगर आप हमारे खबरों को पसंद करते हैं तो आप न्यूस क्लिक वेबसाइट से जुड़ सकते हैं हमारे यूटूब चैनल न्यूस क्लिक को सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे फेस्बुक पेज और ट्विटर को लाइक कर सकते हैं शुक्रिया आप देखते रहे न्यूस क झाल